हेलो एभीवन आज मैं पुर्वांचे स्टैल रोफिस करी बना रही हूँ इसके लिए मैंने 1 केजी 300 ग्राम रोफिस लिया है यह धुलावा रोफिस है अब इसमें 1 टीस्पून थोड़ा सो और हल्दी डालेंगे और पर एंड़ा हाफ टीस्पून सॉल्ट डालेंगे सबको अच्छे से मिला लेंगे और बहुत ही थोड़ा सा सर्चू का तेल डालेंगे जिसे की हल्दी और नमक अच्छे से बैंड हो जाए मचली की उपर और यह देखिए मैं अच्छे से मिला लिया है और इसे पंदर मिनट के लिए छोड़ देंगे रेस्ट होने के लिए अब हम मसाले ले लेते हैं मसाले के लिए मैंने फूर टूफ वाइव टीस्पून यडव मस्टर्ड सीट यानि की फिली सड़त लिया है धन्या लिया धन् जीरा लिया है काली मिर्च लिया है अजवाइन लिया है और एक बड़ी लैची लिया है और दो मीडियम साइज टमाटर चैसे साथ लैसुन की कलिया एक आम करचाब तीन लाल मिर्च तीन हरी मिर्च और अब हम कड़ाई को चड़ा देंगे कैस के ऊपर मीडियम हाई फ्लेम रखेंगे और सर्सू का तेल दालेंगे इसमें वान फूर्थ टी स्पूल मेथी दाना डालेंगे जब यह एक दम चिटकने लगेगा अब में अपने मश्री खुकाई करेंदेंगे तीन घरा मुट का अब अबस्ट के एक इसमें मश्री मश्रीच पीपाई करेंगे देंगोंशाइचे अब लेंगे। में हमें लीजयम हाई रखनाने और यह देखियों अप्रीश पाई रहा है और अधु जो प्लाद देखियों कि देखियों है पाउ बुम्रीश ऑनके लियों कि छीजयों पाई बीजयु कर रहे में भीज़ अच्छी कम करते हुए पर यह को निकालेंगे इस लेक्षी कर दो मेर बीद साभजा से क्स्थी की जरा सक हुए ईतलियु है सकत हुए ऑम शेता हैं दो मुछं के मैं अभाल का इस देदे हैं बस जसाइ पीजञ्ड intent ट्लम में थागा है पिस हो ज Państwo कि अपीज में की ingredient लो ड्षी ले कि में आपलगorden की ड्षाओं जुद आ कि अंदे एड ला एडिकन लोल इसाइप Coach को एड़ इक नली का लुद मैंने पूरी मखीया प्राइ कर दिये और अब मसाले को पीस लेते हैं बारी मैंने मसाले पाने में बिंपो दिये तो तकी लिया असानी से बिसे हैं अब मसाले में डाल देंगे और अब तमादर लासें लालमिश घरीमिश और एक आम का अचाप को भी मसाले में डाल के साथ के बारी पीस लेंगे कर दिये यजय हुआ अजय है लिए ये मसाले को पीसले को और तोड़ा तोड़ा पानी डालके बूमिन पीछ जाएगा एक बार में ज्यादा पानी मतल खालेगा तोड़ा करके पानी डालके गरिक अब इसको इस बॉल में निकाल लगते हैं इस कराई में हमने पुछ को प्राई किया था इसे में थोड़ा सा प्रेल और डालके में पुछ को भूल नहीं कि अनिके बनर ओं कर दिया है वह से तो गक्तुल बाउ डालेंगे इपना आपको जरूरत लगेगा कि मसाला उत्ते तेन में अच्छी से बून जाएगा जह रहें अब आप हसाले जाएगा अब आपको अब पारदी को यह लगातार इसे चलाते रहें हैं यह जो भी जोखें निए भी ते मिश्वावाइटार लेकिंग और जनने नागाता है कि आपको लगातार इसे चलाते रहें हैं आपको हल्दी डाल देना है हमने प्राइटी शी मख्ली उसके हमें हल्दी डाला का तो मसाले में थोड़ा कमी हल्दी जाहेगा बिस बाक्त में जिनदेना है इसके चलाते रहा है वह जोटी आपका मसाला बुनने लगे है कि इसकी काफी बुन चुका है इसकी गॉंचिती कम हो जाएगी और किनारे किनारे से तेर्ज होने लगे है इसका कलर जेय हो गया बढ़ें तो फोड़ा पानी डाल के आपको ग्रेवी बनानी है इसमें तोड़ा तोड़ा करके पानी डाला है इतना गाड़ा आपको ग्रेवी चाहिए उस हिसाब के उसको सुपानी डाल दीजिये अब प्रोड़ा साइस में सॉल्ट डालेंगे अपने स्वादानु साथ अच्छी से मिला लेंगे अब डग देंगे एक उबाल आने के लिए अच्छी मैंने डग दिया है और एक उबाल आ जाएगा तो आज कम करके इसमें जो आप में मश्ली को फ्राई किया था वो डाल देंगे अच्छी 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 झाल